शारुक खान को किंखान बोलने के पीछे एक बड़ा कारण है और वो ये है कि दुनिया भर के लोगों की दिलों पर राज करते हैं चार सालों के लंबे इंतिजार के बाद किंखान बड़े परदे पर वापसी की तयारी कर रहे हैं शारुक खान को अपने सामने देखना फैंस के साथ साथ हॉलिवूड फिल्म बेसी के इंस्टिक्ट फेम एक्टर शारुन के लिए भी बड़ी बात थी अबर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन दबाना ना पूलें सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो में शारुख खान को खड़े होकर लोगों का अभिवादन करते हुए देखा जा सकता है इसमें फिल्म फेस्टिवल की होस्ट आती है और सभी को बताती है कि शारुख खान इस चैनल के पास बैठी अब जो चैनल को खान इसमें पास बाइब एक शारुख खान को बारते शिनेमा में योगदान के लिए आवार्ड से समानित किया गया इवेंट में उनकी मौजूद्की का स्वागा तालियों के साथ किया गया आप इस वीडियो में देख सकते हैं कैसे हॉलिवुड डेक्ट शारुख खान को देख कैसी फैन गल की तरह भौचक्ती हो गई सुपरस्टार को देख खुशी से उनकी चीख निकल गई शारुख खान को देखती रहीं जैसे उन्हें अपनी आखों पर यकीन ही नहीं हो रहा ताकि पिंखान मेरे सामने खड़े हैं वैसे अगर शारुख खान आज हमारे सामने आ जाये तो हमें भी अपनी आखों पर यकीन नहीं होगा इस समय ये फैन गर्ल मुमेंट सोशल मीडिया पर यूजर्स का फेवरेट बना हुआ है हर तरफ बस इसी पल की चर्चा हो रही है कुछ दिस पहले ही शारुख खान ने अपनी फिल्म डंकी की शूटिंग शेंडियों साओधी अरब में पूरी की है इस फिल्म का निर्देशन राजगुमार हिरानी कर रहे हैं इसके अलाव आरेट सी फिल्म फेस्टिवल 2022 में शारुख खान अपनी आने वाली फिल्म पठान का प्रोमोशन करते हुए नजर आए उन्होंने इवेंट में शामिल हुए सभी लोगों से अपीर की कि वो पठान को जरूर देखे साथ ही अपनी फिल्म की ट्रेलर का डायलोग भी बोलते हुए नजर आए ये प्यारी सी खबर आपको कैसी लगी केमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं वीडियो चले भी तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए और बेलाइक ने दबाना ना भोले और ये भी बताएं कि अगर शारू खान आपके सामने आ जाते हैं तो आपका रियक्शन कैसा होगा